हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Interpretation of statutes की इस सीरीज में हम लोग आज बात करने वाले हैं रूल ऑफ बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन के बारे में। लास्ट वीडियोस में मैंने बात की थी about golden rule of interpretation, उससे पहले वाले वीडियो में मैंने बात की थी लिटरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन के बारे में। अगर अभी तक आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल पे आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे, आप उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe the channel. और अब हम लोग बात कर लेते हैं किसके बारे में, रूल ऑफ बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन के कॉन्सेप्ट के बारे में प्रॉपर डिस्कशन कर लेते हैं। रूल ऑफ बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन क्या है, कहाँ से अराइज हुआ, ये सारी बातें मैं आपके साथ अब डिस्कस करता हूँ। तो चलिए टॉपिक को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जब इंटरप्रिटेशन किसी भी लॉ का किया जाता है तो हमने देखा था कि लिटरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन को यूज किया जाता है, और लिटरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन में जो वर्ड्स का प्लेन मीनिंग है उस प्लेन मीनिंग से कोर्ट इंटरप्रिटेट कर लेता है कि लॉ मेकर का इंटेंशन क्या था, लेजिस्लेचर का क्या इंटेंशन था, किस पर्पस के लिए किसी पर्टिकुलर वर्ड को, किसी लाइन को इंट्रोड्यूस किया गया। लेकिन यहाँ पे हम बात करेंगे किसके बारे में, यहाँ पे हम बात करेंगे रूल ऑफ बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन के बारे में। आपने देखा होगा कि लिटरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन जो है वो बड़ा सिंपल कॉन्सेप्ट है, जिसमें कि वर्ड्स का जो प्लेन मीनिंग है, जो ऑर्डिनरी मीनिंग है, उसी को डिराइव किया जा रहा है और उसी से इंटरप्रिटेशन जो है वो निकाली जा रही है। तो कौन से केस में, कौन से केस में literal rule of interpretation applicable होगा, कौन से केस में golden rule of interpretation applicable होगा और कौन से केस में बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन एप्लीकेबल होगा, ये डिपेंड करता है नेचर ऑफ the case के ऊपर। ये इसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि कौन सा स्टैट्यूट है, क्योंकि हर स्टैट्यूट का अपना अपना एक नेचर है, एक अपना एरिया है और उसको बनाने वाले लोग भी शायद अलग हों, क्योंकि वो अलग-अलग टाइम फ्रेम पे बने हों। तो इसलिए हर लॉ को अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट किया जाता है। जब literal rule of interpretation legislature के ऑब्जेक्टिव को पूरा नहीं कर पाता, लॉ मेकर का जो ऑब्जेक्टिव था, तो उस सिचुएशन में कोर्ट क्या करता है, लिटरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन को अप्लाई नहीं करता, कोर्ट बाकी रूल्स को अप्लाई करता है। तो मैंने गोल्डन रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन के बारे में आपको लास्ट वीडियो में बताया ही था। इस वीडियो में हम बात करेंगे बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान दीजिएगा इसके ऊपर। रूल ऑफ बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन को कुछ और नामों से भी जाना जाता है, तो वो सारे नाम भी आप देख लीजिए। Rule of beneficial construction is also known as mischief rule of interpretation. Is it clear? तो इसको Mischief rule of interpretation के नाम से भी जाना जाता है। और मिसचीफ क्यों लिखा हुआ है ये अभी मैं आपको बता दूंगा। साथ ही साथ ये जो रूल है ये कौन से केस में डेवलप हुआ था, तो ये हेडन के केस में डेवलप हुआ था, तो इसलिए इसको हेडन्स रूल भी कहा जाता है। तो 1584 में जब heydons case आया था, राइट, तो उस केस में बेसिकली ये पूरी थ्योरी जो थी डेवलप हुई थी, ठीक है। और this is also known as, this is also known as purposive construction, इसको पर्पजिव कंस्ट्रक्शन भी कहा जाता है। तो this principle is also known as purposive construction. तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ये काम किया कि आपको मैंने इसके तीनों नाम बता दिए, एक तरीके से मैंने चार नाम इसके बता दिए कि बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन को मिसचीफ रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन भी कहा जाता है, साथ ही साथ इसको हेडन्स रूल भी कहा जाता है क्योंकि हेडन के केस में आया था, और इसे पर्पजिव कंस्ट्रक्शन भी कहा जाता है। ऑलराइट, इतनी बात क्लियर है। अब बेसिकली ये समझना है कि मिसचीफ रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन जो है हेडन के केस में जो डेवलप हुआ था और ये बेसिकली किस तरीके से काम करता है। तो ये जो हेडन रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन है, सबसे पहले ये इंग्लिश लॉ की देन है। इंग्लिश लॉ से हमें ये केस जो है वो मिला है और इस इंग्लिश लॉ से ही बेसिकली हमें ये कंस्ट्रक्शन मिला है। तो अब हेडन के केस में क्या हुआ था ये हमें नहीं जानना है, बेसिकली हमें ये जानना है कि ये प्रिंसिपल कैसे इवॉल्व हुआ। तो ये प्रिंसिपल किस तरीके से इवॉल्व हुआ इसके लिए मैं आपको बताता हूँ कि हमें इस इंटरप्रिटेशन के रूल को तब अप्लाई करना है, यानी कि यहाँ पे जो हम हेडन्स रूल देख रहे हैं ये तब अप्लाई होगा जब, तो this must be applied, this must be applied in those cases, ठीक है, where, where the word, word of a statute अगर उसमें एम्बिग्विटी हो, इज दैट क्लियर? तो अगर वो एम्बिगुअस है तो उस सिचुएशन में हम इस रूल को अप्लाई कर सकते हैं। देखो जब एम्बिग्विटी नहीं है, वर्ड पूरी तरीके से क्लियर है, उसके दो मीनिंग नहीं निकल रहे हैं, तब तो हम लिटरल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर एम्बिग्विटी है तो उस सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में एक से ज़्यादा मीनिंग निकल सकते हैं। So out of that more than, Out of that more than two meanings can be emerged. ये बात समझ रहे हो? उससे क्या हो रहा है, more than two meanings can be emerged. तो ये है मेन प्रॉब्लम और इसकी वजह से हेडन्स रूल को अप्लाई किया जाता है। लॉ में किसी भी स्टैट्यूट में हम ये देखेंगे कि कोई पर्टिकुलर एक वर्ड है या पर्टिकुलर कोई लाइन है जिससे दो मीनिंग निकल सकते हैं और दो मीनिंग निकलने की वजह से क्लियरिटी नहीं है, तो उससे हो सकता है कि इनजस्टिस हो, हार्डशिप हो। तो उस सिचुएशन में हमें ट्रू इंटेंशन देखना होगा, हमें सही मीनिंग निकालना होगा। तो सही इंटरप्रिटेशन कैसे निकालेंगे ये अभी मैं आपको बताता हूँ with the help of a case law. लेकिन केस लॉ पे जाने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि राइट, हेडन्स का जो रूल है ये तब अप्लाई होता है जब कोई प्रीवियस लॉ को अमेंड किया गया था या कोई पहले कॉमन लॉ था और उसके लिए फिर एक स्पेसिफिक लॉ को इंट्रोड्यूस किया गया। तो एक स्पेसिफिक लॉ को इंट्रोड्यूस किया गया किसी डिफेक्ट को ठीक करने के लिए। तो यहाँ पे हेडन्स रूल को अप्लाई करने के लिए हमें किस एस्पेक्ट को समझना होगा, आप इस एस्पेक्ट को देखिए जी। तो यहाँ पे मैं एक टाइमलाइन क्रिएट कर रहा हूँ और टाइमलाइन क्रिएट करके मैं आपको बेसिकली समझा रहा हूँ कि हेडन रूल कैसे अप्लाई होगा। तो लेट्स से कि ये एक कोई पर्टिकुलर स्टैट्यूट है और उसकी किसी भी वर्ड को कोर्ट को इंटरप्रिटेट करना है, उसका इंटरप्रिटेशन करना है। तो उसका इंटरप्रिटेशन करने के लिए हेडन्स रूल में, हेडन्स रूल में जो चार स्टेप्स हैं वो चार स्टेप्स हम अप्लाई करेंगे। ये जो चारों स्टेप्स हैं हेडन्स वाले केस में डेवलप हुए थे, इसलिए इनको हेडन्स रूल कहा जाता है। यानी कि यहाँ पे ये जो एक्ट है बेसिकली उससे पहले तो फर्स्ट स्टेप ये देखा जाएगा that what was the law, what was the law before, before making of the act, right? So what was the law before, before the making of the act? ये पहला स्टेप है जो हमें याद रखना है। लॉ से मतलब चाहे वो कॉमन लॉ हो या कोई पर्टिकुलर स्टैट्यूट हो। तो एक प्रीवियस लॉ के बारे में बात करेंगे। अभी हम जिस लॉ के बारे में बात कर रहे हैं उससे पहले कौन सा लॉ था। तो अभी बेसिकली क्वेश्चन मार्क किस पे है, अभी इंटरप्रिटेशन हमें करना है प्रेजेंट लॉ के ऊपर। ये प्रेजेंट लॉ डिपेंड करता है अलग-अलग केस के ऊपर। दूसरा पॉइंट यहाँ पे देखिए, दूसरा पॉइंट, फिर कोर्ट ये देखेगा कि पहले जो लॉ था, चाहे वो कॉमन लॉ हो चाहे वो पर्टिकुलर कोई स्टैट्यूट हो, तो कोर्ट ये देखेगा कि उसमें कौन सा What was the mischief, उसमें क्या प्रॉब्लम थी, उस लॉ में क्या प्रॉब्लम थी, मिसचीफ क्या था और डिफेक्ट क्या था, mischief and defect for which common law, common law did not provide. Getting my point? यहाँ देखिए कॉमन लॉ से मतलब हो सकता है जज मेड लॉ हो सकता है या जो लॉ आपका कस्टम से चला आ रहा हो, ठीक है। तो बेसिकली ऐसा लॉ जो पहले मतलब कोडिफाइड नहीं था, एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं, ठीक है। तो कॉमन लॉ पहले क्या था, कॉमन लॉ पहले क्या चल रहा था, उस कॉमन लॉ में क्या, क्या डिफेक्ट था, क्या मिसचीफ था जिसके लिए कॉमन लॉ में कोई सॉल्यूशन नहीं दिया गया था, ठीक है। और उसके बाद जब प्रेजेंट लॉ जिसके अकॉर्डिंग इंटरप्रिटेशन किया जा रहा है, ठीक है, इस लॉ ने क्या रेमेडी इसके लिए दी, what remedy, what remedy that the act had provided, that the act had provided. आप इसको ऐसे भी समझिएगा कि बहुत बार ऐसा होता है कि गवर्नमेंट जो है पुराने वाले लॉज को अमेंड करती है, रिपील करती है, और पर्पज़ ये होता है कि जो पुराना वाला लॉ था उसमें जो शॉर्ट कमिंग्स थी, जो मिस्टेक्स थी, जो लूप होल्स थे, लोग उसका बेनिफिट लेने की कोशिश कर रहे थे। तो कई बार आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट में स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट नए लॉ इंट्रोड्यूस करती है पुराने वाले लॉ की जगह पे, और पर्पस क्या होता है कि कौन-कौन से ऐसे डिफेक्ट थे जिनको दूर करने के लिए, बेसिकली कौन-कौन से मिसचीफ थे जिनको एड्रेस करने के लिए नए लॉ को इंट्रोड्यूस किया गया। Getting my point? तो अब यहाँ पे फोर्थ पॉइंट आप देखिए, now the fourth point is what remedy the act had provided, और उसके बाद में the fourth point is what is true reason, what is true reason for the remedy, reason for the remedy. यानी कि बेसिकली कोर्ट यहाँ पे इंटरप्रिटेशन करने के लिए हिस्ट्री में जाएगा, बैकग्राउंड में जाएगा, बैकग्राउंड में जाएगा और बैकग्राउंड में जाकर ये चेक करेगा कि जब किसी पर्टिकुलर लॉ को इंट्रोड्यूस किया गया था तो उसको इंट्रोड्यूस करने का क्या रीज़न था, उससे पहले क्या कॉमन लॉ था, उससे पहले क्या कॉमन लॉ था, उस कॉमन लॉ में क्या डिफेक्ट्स थे, क्या डिफेक्ट्स थे, क्या मिसचीफ थे जिसके लिए कॉमन लॉ में कोई सॉल्यूशन नहीं था, जिसके लिए कॉमन लॉ में कोई सॉल्यूशन नहीं था, और उसके बाद में नया लॉ जब इंट्रोड्यूस किया गया तो उसमें क्या रेमेडी दी गई और रेमेडी देने का बेसिकली ट्रू रीज़न क्या था। तो इन ये जो चार एस्पेक्ट्स हैं, ठीक है, ये जो फोर एस्पेक्ट्स हैं यहाँ पे, इन एस्पेक्ट्स को कोर्ट क्या करेगा, इनको कोर्ट कंसीडर करेगा।
ठीक है, और कोर्ट फिर कंसीडर करके इनको इंटरप्रिटेशन में, इंटरप्रिटेशन में इसकी हेल्प से सही इंटरप्रिटेशन जो है वो डिराइव करें। गेटिंग माई पॉइंट? तो ये चारों पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, क्योंकि ये पॉइंट्स आपको याद रखने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि इसी के बेसिस पे आपको इस पूरे प्रिंसिपल को लिख कर आना है, आपके आंसर में ये सब कुछ रिफ्लेक्ट होना। ऑलराइट, अब हम एक काम करते हैं कि इस पूरे हेडन्स रूल के ऊपर जो मिसचीफ रूल के जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं, बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन जिसको हम बेनिफिशियल कंस्ट्रक्शन के नाम से भी जानते हैं, इसके केस लॉ को देख लेते हैं। ठीक है, इसके केस लॉ को देख लेते हैं, क्योंकि अगर हम इसके केस लॉ को देख लेंगे तो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट हमें समझ में आ जाएगा। ऑलराइट, केस लॉ को देखने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक इंपॉर्टेंट और साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको एक केस लॉ बताने वाला हूँ, क्योंकि जब तक किसी रूल का केस लॉ ना पढ़ा जाए तब तक उस रूल में इतनी अच्छी क्लियरिटी या अंडरस्टैंडिंग नहीं आती। तो यहाँ पे ये केस आपके सामने है। तो this is a very popular case, ठीक है, और ये जो बेसिकली केस है ये हमें हेल्प करेगा पूरा इस मिसचीफ रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन को समझने के लिए। बेसिकली अब यहाँ पे लॉ कौन सा इन्वॉल्व था, ठीक है, यहाँ पे जो लॉ इन्वॉल्व था मैं उस लॉ के बारे में बात करता हूँ जिसके अकॉर्डिंग इंटरप्रिटेशन करना। तो बेसिकली लॉ था street offences, street offences act 1959। Getting my point? तो स्ट्रीट ऑफेंसेस एक्ट 1959 था और बेसिकली इस एक्ट का सेक्शन 1 सबसेक्शन 1 यहाँ पे इन्वॉल्व था। और बेसिकली क्वेश्चन इसमें ये था, इसमें बेसिकली स्ट्रीट्स को क्लीन रखने के लिए एक पर्टिकुलर एरिया था, जिस पर्टिकुलर एरिया में स्ट्रीट्स को क्लीन रखने के लिए ये बोला गया था कि वहाँ पे जितनी भी प्रोस्टिट्यूट्स रहती हैं वो स्ट्रीट्स में क्लाइंट्स को सॉलिसिट नहीं कर सकती, ठीक है, कस्टमर्स को they can not attract, they can not attract. तो बेसिकली ये बोल दिया था कि प्रोस्टिट्यूट्स जो हैं वो अलाउड नहीं है। कहाँ अलाउड नहीं है? नॉट अलाउड ऑन स्ट्रीट्स, क्योंकि वहाँ जितने भी लोग उस स्ट्रीट से निकल रहे हैं उनके लिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट क्रिएट करने के लिए ये ज़रूरी था कि वो वहाँ पे उनका, उनको अलाउ ना करें। बट what, अब यहाँ पे ये क्वेश्चन था कि लॉ में तो लिखा हुआ है कि वो स्ट्रीट से सॉलिसिट नहीं कर सकती। सॉलिसिट का मतलब बेसिकली बोलते हैं ना, किसी क्लाइंट को आप अपनी तरफ बुला रहे हो, राइट, अपनी तरफ बुला रहे हो किसी क्लाइंट को, तो वो सॉलिसिट करने का मतलब होता है बेसिकली, वो वहाँ पे मीनिंग है। नाउ यहाँ पे बेसिकली क्या किया गया, यहाँ पे the prostitutes they were soliciting the clients from the windows. तो वो स्ट्रीट पे तो नहीं खड़ी थी, लेकिन they were using the windows and balconies.
ठीक है, तो वो विंडोज एंड बालकनी से क्या कर रही थी, सॉलिसिट कर रही थी। Is it clear? So they were basically soliciting the clients और द कस्टमर, कहाँ से? Is it clear? Windows से एंड बालकनी से। अब लॉ में क्या लिखा हुआ था इस बात को समझिएगा। लॉ में लिखा हुआ था कि आप स्ट्रीट्स पे अलाउड नहीं हो, स्ट्रीट्स पे अलाउड नहीं हो, लेकिन अब बट जो ऑब्जेक्टिव जो है यहाँ पे वो ऑब्जेक्टिव तो सॉल्व हो नहीं रहा। They are prostitutes, they were not using the streets, रास्ता सड़क यूज नहीं कर रही हैं, लेकिन उस रास्ते पे, उसी सड़क पे, उसी गली में जो जहाँ पे वेयर दे आर रेजाइडिंग, वहाँ पे जो बालकनी है, विंडोज है, वहाँ से वो जितने भी लोग आ रहे जा रहे हैं, ठीक है, राइट, उनसे कम्युनिकेट कर रही हैं, उनसे कम्युनिकेट कर रही हैं। तो गेटिंग माई पॉइंट? तो बेसिकली अब यहाँ पे क्या किया गया, मिस्चीफ रूल को अप्लाई किया गया। अगर मैं लिटरल इंटरप्रिटेशन यहाँ पे अप्लाई करूँ, लिटरल इंटरप्रिटेशन अप्लाई करोगे तो आप ये बोलोगे उन्होंने कोई ऑफेंस नहीं किया, वो जितनी प्रोस्टिट्यूट्स वहाँ पे थी उनकी साइड से कोई ऑफेंस नहीं हुआ, क्योंकि वो रोड पे ऐसा कुछ भी नहीं कर रही थी, वो जो भी कर रही थी जहाँ वो रह रही थी वहाँ बालकनी से या विंडोज से कर रही थी। लेकिन यहाँ पे अप्लाई किया गया मिस्चीफ रूल, और ये कहा गया कि माना कि वो बालकनी से कर रही है, विंडोज से कर रही है, लेकिन उसको हम ये कंसीडर कर लेंगे, उसको हम इस तरीके से इंटरप्रेट करेंगे कि वो स्ट्रीट पे खड़े होकर वो ऐसा कर रही थी, स्ट्रीट पे खड़े होकर वो ऐसा कर रही थी, ठीक है। और ये कहा गया कि जिस प्लेस से वो ऐसा कर रही हैं इससे कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं होता, इससे कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं होता, क्योंकि एक्ट का पर्पस क्या था। ये देखो, ये जो यहाँ पॉइंट लिखा हुआ है ना, what was the true reason for the remedy. Act का पर्पस ये था to clean up the streets, to clean up the streets and to enable people to walk along the streets, walk along the streets without being molested और सॉलिसिटेड बाय प्रोस्टिट्यूट्स। तो लॉ का पर्पस ये था कि वो उन स्ट्रीट्स पे आराम से चलें विदाउट बीइंग मोलेस्टेड और सॉलिसिटेड बाय प्रोस्टिट्यूट्स। तो यहाँ पे फिर अप्लाई किया गया कौन से रूल को, मिस्चीफ रूल को अप्लाई किया गया। और स्ट्रीट देखिए यहाँ पे, ठीक है ना, अब यहाँ पे स्ट्रीट वर्ड को ये कंसीडर किया गया कि बालकनी से करे चाहे विंडो से करे, उसको हम स्ट्रीट ही कंसीडर करेंगे। All right, getting my point? समझ में आया आपको केस? आई रियली होप आपको केस पूरी तरीके से समझ में आ गया है और केस के साथ साथ आपको मिस्चीफ रूल भी समझ में आ गया है, ठीक है। मिस्चीफ रूल बोल दीजिए या फिर आप हेडन्स रूल बोल दीजिए, ये आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपने अभी तक इंटरप्रिटेशन के बाकी वीडियोस को नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, ताकि आपको इंटरप्रिटेशन में literal rule of interpretation and golden rule of interpretation के कॉन्सेप्ट भी समझ में आ जाए। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर कीजिएगा, शायद उन्हें भी इससे कुछ बेनिफिट मिल जाए। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि और कौन-कौन से ऐसे वीडियोज़ हैं जिनके ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं। मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। Take care, God bless you all, thank you so much.